दुनिया में एक और दुनिया और उससे भी छोटी दुनिया जिसे हम Pilik के नाम से जानते हैं इस माइक्रो दुनिया में इस दुनिया की हर एक चिसक इतती ऑचुटी ओसम दिखाई देती है उसे आज आज आप लोग देखने वाले हो आप देख रहे हो Curious Facts और आज आप माइक्रोस्कोप से देखे जाने वाली सबसे कमाल की चीजों को देखने वाले हो इसलिए इस वीडियो को आप पूरा आखिर तक जरूर देखना अभी जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो वो किसी मकडी के जाले की तरह दिखाई दे रहा होंगा पर ये कोई मकडी का जाला नहीं है बलकि ये टी बैग है जिसे पानी में डालती है उसमें से चाय पत्ती निकल आती है और ये है चाय पत्ती का माइक्रोस्कोपिक इमेज चाय पत्ती माइक्रोस्कोप में बिल्कुल किसी सूखी वी लकडी की तरह दिखाई देती है अभी मैं जिसका माइक्रोस्कोपिक इमेज दिखा रहा हूँ वो एक मकड़ी का जाला है जो कुछ ऐसा अनोगा सा दिखाई देता है माइक्रोस्कोप में ये एक ऐसी चीज है जिससे बच्चे बहुत डरते हैं और माइक्रोस्कोप में देख लेने पर शायद आपसे बड़े होल करके रख देता है मुझे तो इस इमेज को देखकर काफी डर लग रहा है बटरफ्लाइ एग बटरफ्लाइ के एग को आप लोगों में से शायद किसी ने देखा होंगा तो अब भी के अब भी देख लो बटरफ्लाइ के एग कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं और को यह एक पेंसिल की माइक्रोस्कोपिक इमेज इसके अंदर का हर एक हिस्सा बिल्कुल अलग-अलग सा दिखाई देता है मड यानि कीचड कीचड को अगर माइक्रोस्कोप में डाल कर देखा जाए तो कीचड में सिर्फ गंदगी दिखाई देंगी पर इसके इलावा जो उस कीचड में जो बैक्टिरियास मौझूद होते हैं उसका लाइफ फूटेज आप खुदी देख लो देखो ये कीचड में मौझूद उन बैक्टिरियास की माइक्रोस्कोपिक फूटेज है ट्री लीफ अगर आप लोग एक पेड़ के हरे बरे पत्ते को माइक्रोस्कोप में डालकर देखोंगे तब वो कुछ इस तरह से दिखाई देगा आपको इसने की स्कीन एक साप को तो आपने देखाई होगा और उसकी खाल की स्स्पूट होती है वो तो आप लोग जानती होगे और अगर इससाप की खाल को माइक्रोस्कोप में देखे तब वो कुछ इस तरह से दिखाई देती है glitter nail polish glitter nail polish जो कुछ इस तरह से चमकदार होती है जिसे लड़की आपने nail लगाती है अगर इसे मांइक्रोस्कोप में डाल कर देखेंगे तक वो कुछ इस तरह से दिखाई देती है देखो इसमें उसके छोटे-छोटे कटे हुए चमकदार तुकडे की तरह से दिखाई देते हैं न ये काफी अनुखी सी चीज एग यानी अंडा अंडे को माइक्रोस्कोप में देखने पर वो कुछ इस तरह से दिखाई देता है खुली आखों से नहीं दिखने वाले छोटे-छोटे छेट की वज़य से उस अंडे के अंद आखों को अगर हम माइक्रोस्कोप में डाल कर देखेंगे तब वो कुछ ऐसी दिखाई देती है इसे गौर से देखने पर ऐसा फील हो रहा है कि मानो जैसे यह कोई आख नहीं बलकि यह कोई ब्रह्मान का एक हिस्सा है मानो जैसे सच में माइक्रोस्कोप के दुनिया हमें इसी चीज़े दिखाती है जिसके बारे में हमने कभी सोचा भी नहीं होता है कर्ड यानी दही दही अगर आपको पसंदे और अगर आप इसे खूब मज़े से खाते हो तो शायद इस माइक्रोस्कोपिक इमेज के बाद आपको दही खाने से पहले 10 बार सोचना पड़ जाए तो चलो अब हम सब की फेवरेट इस स्ट्रॉबेरी को माइक्रोस्कोप में डाल कर देख कर आते हैं ये देखो ये किस तरह से दिखाई देती है और इसके ऊपर छोटे छोटे लिविंग बग्स भी मौजुद होते हैं जिसे हम अपनी आखों से कभी भी नहीं देख पाते ह अगली बार जब कभी आप स्ट्रॉबेरी खाओ तब उसे अच्छे से पानी से दो कर जरूर खाना रेड आंट्स एंड ब्लैक आंट्स चीटियों से हर कोई डरता है और रेड कलर की जो चीटिया होती है वो तो काफी खतरनाक मानी जाती है जो एक बार काट ले तो स्किन इ दिखाई देती है यह दोनों चीटिया आप माइक्रोस्कोप में सच में बहुत ही अलग तरह से दिखाई दे रही है यूमन नेल अगर आपके उंगलियों के नाखुन को माइक्रोस्कोप में डाल कर देखेंगे तब वो कुछ इस तरह से दिखाई देते है देखो यह आपक पर क्लिक करके जरूर देखना उसे देखकर आपको काफी मज़ा आ जाएगा और इस वीडियो को लाइक जरूर करना और सबको शेयर भी कर देना और इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करकर इस बिल आइकन को और जरूर कर देना